अगर आप agniveerpaper की तैयारी कर रहे हो तो अच्छे जगह आ चुके हो। आज के इस वीडियो में टोटल 120 प्रश्न लिए गए हैं, जिसमें से 60 प्रश्न सामान्य ज्ञान के रहने वाले हैं और 60 प्रश्न सामान्य विज्ञान के रहने वाले हैं। 120 प्रश्न समाप्त होने के बाद लास्ट में ईमानदारी पूर्वक से कमेंट करके बताना कि 120 प्रश्न में से आपका कितना प्रश्न सही हुआ है। और जितने लोग मेरा क्लास रेगुलर करते हैं उन लोगों का एक भी प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। आपका सबसे पहला प्रश्न है कि विश्व कंप्यूटर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व कंप्यूटर दिवस कब मनाया जाता है? 2 अक्टूबर, 2 दिसंबर, 2 मई और 7 अप्रैल है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर 2 दिसंबर हो जाएगा, ठीक है ना। विश्व कंप्यूटर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कंप्यूटर दिवस 2 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आप लोग गिनती करते जाना आपका कितना प्रश्न सही हो रहा है, और जितने लोगों का भी मतलब प्रश्न जितना भी सही होगा सभी लोगों को कमेंट करके बताना है, ठीक है ना। क्योंकि अगले वीडियो में मैं 5 लोगों का नाम लूंगा जितने लोगों का अच्छा स्कोर आया रहेगा। आप लोगों को झूठ नहीं बोलना है, ठीक है ना। अपना अच्छा से मतलब पूरा का पूरा सही वाला स्कोर बताना है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सर्वाधिक बाघों की संख्या किस राज्य में है? मतलब सबसे ज्यादा बाघों की संख्या किस राज्य में है? गुजरात, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और इनमें से कोई नहीं। तो सबसे ज्यादा बाघों की संख्या किस राज्य में है? इसका राइट आंसर मध्य प्रदेश हो जाएगा। Madhya Pradesh is right answer. सबसे ज्यादा बाघों की संख्या किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है। अगर आप इंडियन army gd की तैयारी कर रहे हो या ट्रेडमैन की तैयारी कर रहे हो या डब्ल्यूएमपी की तैयारी कर रहे हो तो आप बहुत अच्छे जगह आ चुके हो, ठीक है ना। ये जितना भी प्रश्न है ये पूरा का पूरा प्रश्न आपको पता होना चाहिए। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? नीदरलैंड, जर्मनी, बेल्जियम और ऑस्ट्रेलिया। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर जर्मनी हो जाएगा। एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर जर्मनी हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय संविधान में वर्तमान में कितनी अनुसूचियां हैं? अब जो लोग रोज पढ़ते होंगे, रेगुलर पढ़ते होंगे ना, उन लोगों को ये प्रश्न एकदम आसान लग रहा होगा, और जो लोग रेगुलर नहीं पढ़ते होंगे उन लोगों को यही प्रश्न बहुत कठिन लग रहा होगा। तो पढ़ने वालों को मतलब आसान ही लगता है, जो प्रश्न वो लोग पढ़े रहते हैं ना, याद रहता है तो एकदम आसान लगता है, और नहीं पढ़ने वालों को तो आसान से आसान वाला प्रश्न कठिन लगता है। रेगुलर पढ़ते रहो मेरे भाई। अगर आपको फौज का वर्दी पहनना है तो मेरे भाई रेगुलर लगे रहना है, जुनून होना चाहिए, जोश होना चाहिए, आपका स्टेटस भी वही होना चाहिए, पूरा का पूरा मतलब उसी में पूरा दिन रात खोए रहना चाहिए, ठीक है ना। उसी के बारे में सोचते रहना चाहिए, तभी अंदर से काम करने का क्षमता आएगा, मतलब वही काम करने का मतलब पढ़ने का क्षमता आएगा। तो भारतीय संविधान में वर्तमान में कितनी अनुसूचियां हैं? तीन, तीन सौ छियानवे, बारह और बाईस है।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर बारह हो जाएगा, ठीक है ना। भारतीय संविधान में वर्तमान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो इसका राइट आंसर आपका बारह हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्रगुप्त, गुरु नानक देव और इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का संस्थापक था, ठीक है ना। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का संस्थापक था। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का संस्थापक था, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि एग्रीकल्चर साठ का संबंध किस खेल से है? हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट और वॉलीबॉल है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एग्रीकल्चर साठ का संबंध किस खेल से है? तो एग्रीकल्चर साठ का संबंध क्रिकेट से है, ठीक है ना। एग्रीकल्चर साठ का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि झारखंड के राज्यपाल कौन है? तो झारखंड के राज्यपाल कौन है? सीपी राधाकृष्णन, आनंदीबेन पटेल, आचार्य देवव्रत और राजेंद्र विश्वनाथ है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन है। अभी देखो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो आनंदीबेन पटेल है। आप सभी लोगों को सभी राज्यों के राज्यपाल के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि राज्यों के राजधानी से और राज्यों के राज्यपाल से एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए। और जो पांच राज्यों में चुनाव हुआ है ना, तो पांचों राज्यों के जो नए मुख्यमंत्री बने हैं उसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? तो फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? मोहन बागान, ईस्ट बंगाल, जमशेदपुर और केरल ब्लास्टर। तो इसका राइट आंसर मोहन बागान हो जाएगा। फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? मोहन बागान, इसका राइट आंसर हो जाएगा। कभी कभी पूछ देता है मोहन बागान का संबंध किस खेल से है? तो मोहन बागान का संबंध किस खेल से है? फुटबॉल से है, ठीक है ना। और फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? तो मोहन बागान, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल और राष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। राष्ट्रपति is right answer. सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है।
आपका नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? कृषि, व्यापार, कपड़े बुनना और इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो कृषि था। कृषि is right answer. Sindhu घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय कृषि था। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक कौन थे? गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक कौन थे? चंद्रगुप्त फर्स्ट, समुद्रगुप्त, बाबर और इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर चंद्रगुप्त फर्स्ट हो जाएगा, ठीक ना। Chandragupta first is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि लगातार तीसरी बार आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2023 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? ठीक है ना, यहाँ पर किस टीम ने जीता लिखा गया है। यहाँ पर लिखा गया है कि लगातार तीसरी बार आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश और दक्षिण अफ्रीका। तो इसका राइट आंसर आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। Australia is right answer. Next प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? साहित्य के क्षेत्र में, फिल्म के क्षेत्र में, खेल के क्षेत्र में और संगीत के क्षेत्र में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? साहित्य के क्षेत्र में। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि कतर की राजधानी है। कतर की राजधानी है स्वीडन, दोहा, स्वीडन और बरमूडा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका दोहा हो जाएगा। कतर की राजधानी दोहा है। काफ़ी सारे लोगों के घर वाले विदेश रहते हैं तो कभी आप लोग देखे होंगे, कभी-कभी कुछ लोग बोलते हैं कि दोहा कतर रहते हैं। तो कतर की राजधानी कहाँ है? दोहा है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है कि पुर्तगाल के एक स्टार फुटबॉल क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस फुटबॉल क्लब में शामिल हो गए हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Liverpool England, Chelsea club London, Real Madrid Spain और अल नसर सऊदी अरब। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर अल नसर सऊदी अरब हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भोजन का कौन सा स्रोत शरीर निर्माण करता है? ये सामान्य विज्ञान का प्रश्न है, ठीक है ना। भोजन का कौन सा स्रोत शरीर निर्माण करता है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा और विटामिन है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर प्रोटीन हो जाएगा। भोजन का कौन सा स्रोत शरीर निर्माण करता है? तो प्रोटीन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। Protein is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि आवेश में किसका प्रभाव होता है? तो आवेश में किसका प्रभाव होता है? प्रोटॉन, कण, इलेक्ट्रॉन और इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। आवेश में किसका प्रभाव होता है? तो इलेक्ट्रॉन का प्रभाव होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न है, हीलियम का परमाणु संख्या क्या है? तो हीलियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? दो, चार, छः और आठ। इसका राइट आंसर दो हो जाएगा। हीलियम का परमाणु क्रमांक दो होता है, ठीक है ना। और हाइड्रोजन का कितना होता है? एक होता है। जैसे आप लोग को पूरा याद करना पड़ेगा, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, बेरिलियम, तो इस तरह से आप लोग को याद करना पड़ेगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कोशिका सिद्धांत का अपवाद है? जीवाणु, प्रोटोजोआ, वायरस और कवक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर वायरस हो जाएगा, ठीक है ना। निम्न में से कौन सा कोशिका सिद्धांत का अपवाद है? तो इसका राइट आंसर वायरस हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? गाल्जी काय में, राइबोसोम में, माइटोकॉन्ड्रिया में और सेंट्रोसोम में। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोशिका कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर राइबोसोम हो जाएगा। कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? तो राइबोसोम में, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? हृदय, फेफड़े, गुर्दा और प्लीहा। इसका राइट आंसर आपका फेफड़े हो जाएगा, ठीक है ना। मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? तो फेफड़ा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि बर्ड फ्लू होता है। बर्ड फ्लू होता है, ये प्रश्न इस बार इंडियन आर्मी के पेपर में पूछा गया था। तो इसका right answer H five N one हो जाएगा, ठीक है ना। एच फाइव और एन वन हो जाएगा, ठीक है ना। ये ये इस बार पेपर में पूछा गया था, जीडी के पेपर में। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, देखो जितना भी प्रश्न मैं आप लोगों के सामने लाता हूँ ना, आधा से अधिक प्रश्न पूछा गया रहता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रकाश की चाल किस पर निर्भर करती है? आकृति, तरंग दैर्ध्य, अपवर्तनांक और आयाम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रकाश की चाल किस पर निर्भर करता है? तो इसका राइट आंसर अपवर्तनांक हो जाएगा। अपवर्तनांक इज राइट आंसर.
आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक है क्या होता है? दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक क्या होता है? घटता है, बढ़ता है, अपरिवर्तित रहता है और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर घटता है हो जाएगा, ठीक है ना। दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक घटता है, दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक घटता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि लोहे के जंग का सूत्र है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लोहे के जंग का सूत्र यहाँ पर पूछा जा रहा है, इसका right answer F E two O three हो जाएगा, ठीक है ना। F E two O three हो जाएगा, एफ ई टू और ओ और थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है? तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है? डायनेमो, जनरेटर, विद्युत मोटर, बल्ब और हीटर है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर विद्युत मोटर हो जाएगा, ठीक है ना। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है? तो विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि प्राणी में क्या नहीं पाया जाता है? कोशिका भित्ति, झिल्ली, दोनों और नाट, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर कोशिका भित्ति हो जाएगा। प्राणी में क्या नहीं पाया जाता है? तो कोशिका भित्ति इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्राणी में क्या नहीं पाया जाता है? कोशिका भित्ति इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि विद्युत की सबसे अच्छी सुचालक धातु है? चांदी, सोना, सीसा और पारा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर चांदी हो जाएगा, ठीक है ना। विद्युत की सबसे अच्छी सुचालक धातु है चांदी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि गुर्दे की क्रियात्मक इकाई है न्यूरॉन, नेफ्रॉन, सिस्ट्रान और कूपिकाएं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर नेफ्रॉन हो जाएगा। गुर्दे की क्रियात्मक इकाई नेफ्रॉन है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि कैटरेक्ट बीमारी किससे संबंधित है? बालों से, गुर्दों से, आंख से और बाल से। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आंख से हो जाएगा, ठीक है ना। अभी आप लोगों के सामान्य ज्ञान के फिर से प्रश्न आ रहे हैं। सामान्य ज्ञान का ये इकतीसवां प्रश्न है कि हाल ही में विष्णु देव साय किस राज्य के नए मुख्यमंत्री घोषित हुए हैं? ये मैं आप लोगों को बोला हूँ, आप लोगों को नहीं भूलना है, नहीं भूलना है तो नहीं भूलना है। अगर भूल जाओगे तो भाई भूल जाओगे तो फिर आपके वतन पर वर्दी नहीं चढ़ेगी, ठीक है ना। हाल में हाल ही में विष्णु देव साय किस राज्य के नए मुख्यमंत्री घोषित हुए हैं? राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर छत्तीसगढ़ हो जाएगा। हाल ही में ये जो विष्णु देव साय जी हैं तो ये छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है ना। छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बने हैं। कौन बने हैं? विष्णु देव साय। छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री विष्णु देव साय बने हैं।
आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि चतुर्थ बौद्ध संगीति किस शासक के समय में आयोजित की गई? चतुर्थ बौद्ध संगीति किस शासक के समय में आयोजित की गई? बौद्ध संगीति चतुर्थ के बारे में बात किया जा रहा है। अशोक, अजातशत्रु, कनिष्क और चंद्रगुप्त मौर्य। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कनिष्क हो जाएगा, ठीक है ना। चतुर्थ बौद्ध संगीति किस शासक के समय में आयोजित की गई? तो कनिष्क के शासक में, कनिष्क के शासक समय में चतुर्थ बौद्ध संगीति आयोजित की गई। नेक्स्ट प्रश्न है कि भगवत गीता किसकी कृति है? तो भगवत गीता किसकी कृति है? वेद व्यास, वाल्मीकि, कालिदास और विष्णु शर्मा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका वेद व्यास हो जाएगा, ठीक है ना। Ved Vyas is right answer. अब भगवत गीता किसकी कृति है? वेद व्यास, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को लिटिल मास्टर कहा जाता है? Sunil Gavaskar, Martin Luther, Florence Nightingale और नाट, इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर नाइटेंगल रहेगा, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर सुनील गावस्कर हो जाएगा। Sunil Gavaskar is right answer. प्रश्न में बोला जा रहा है कि किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को लिटिल मास्टर कहा जाता है? तो किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को लिटिल मास्टर कहा जाता है? सुनील गावस्कर को, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि बंगाल का शोक किस नदी को कहते हैं? गंगा, यमुना, दामोदर और नाट, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आ, बंगाल का शोक किस नदी को कहते हैं? तो इसका राइट आंसर दामोदर हो जाएगा। बंगाल का शोक किस नदी को कहते हैं? दामोदर को। नेक्स्ट प्रश्न है, लाल झंडा किसका सूचक है? राष्ट्रीय शोक का प्रतीक, क्रांति या खतरे का प्रतीक, परिवार कल्याण और नाट, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्रांति या खतरे का प्रतीक है लाल झंडा, ठीक है ना। और सफेद झंडा किसका प्रतीक है? तो राष्ट्रीय शोक का प्रतीक है सफेद, सफेद नहीं झुका झंडा, ठीक है ना। और लाल झंडा यहाँ पर बोला जा रहा है। लाल झंडा किसका प्रतीक है? तो क्रांति या खतरे का प्रतीक है। और झुका झंडा राष्ट्रीय शोक का प्रतीक है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि देश के सर्वोच्च सम्मान है परमवीर चक्र, भारत रत्न, वीर चक्र और महावीर चक्र। तो देश का सर्वोच्च सम्मान है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? परमवीर चक्र हो जाएगा, ठीक है ना। नहीं नहीं, देश का सर्वोच्च सम्मान परमवीर चक्र नहीं होगा। अगले बार भी मैं परमवीर चक्र बता दिया था, लेकिन इसका राइट आंसर भारत रत्न हो जाएगा। अगर पूछेगा कि देश का सर्वोच्च सैन्य सम्मान है, मतलब सैनिक वाला सम्मान है, तो वो परमवीर चक्र होगा, ठीक है ना। तो उसको आप लोग सही कर लेना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च, 23 मार्च, 12 जनवरी और 15 जनवरी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर 23 मार्च हो जाएगा।
विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है, ठीक है ना। और विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। ये आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया जाता है और 15 जनवरी को भारतीय थल सेना दिवस मनाया जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि फ्लाइंग सिख के नाम से, फ्लाइंग सिख के नाम से आ, किसे जाना जाता है? तो फ्लाइंग सिख के नाम से किसे जाना जाता है? मिल्खा सिंह, उड़न परी, मेजर ध्यानचंद और नाट, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर मिल्खा सिंह हो जाएगा। Milkha Singh is right answer. Flying Sikh के नाम से किसे जाना जाता है? मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, हिंदी का पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार, आ, हिंदी का पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला? शांति प्रसाद जैन, जी शंकर कुरूप, सुमित्रा नंदन पंत जी और नाट, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर सुमित्रा नंदन पंत हो जाएगा, ठीक ना। हिंदी का पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला? तो सुमित्रा नंदन पंत जी को। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि हाल ही में मध्य प्रदेश के सीएम कौन बने हैं? तो हाल ही में मध्य प्रदेश के सीएम कौन बने हैं? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। ये करंट का प्रश्न है, ठीक है ना, और ऐसा तो प्रश्न पूछा ही जाएगा। हाल ही में मध्य प्रदेश के सीएम कौन बने हैं? जगदीप देवड़ा और मोहन यादव, राजेंद्र शुक्ला, विष्णु देव साय। तो अभी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? विष्णु देव साय। अगर आप लोग वीडियो ध्यान से देख रहे होंगे ना तो ये आप लोग को याद करने का जरूरत भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि कई बार मैं आप लोग को बता रहा हूँ छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णु देव साय बने हैं, ठीक है ना। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि हाल ही में मध्य प्रदेश के सीएम कौन बने हैं? जगदीश देवड़ा, मोहन यादव, राजेंद्र शुक्ला। तो इसका राइट आंसर मोहन यादव हो जाएगा, ठीक है ना। मध्य प्रदेश के जो सीएम है वो यादव जी बने हैं, मोहन यादव बने हैं। आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। मध्य प्रदेश के सीएम कौन बने हैं? मोहन यादव बने हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति करने का अधिकार किसके पास है? प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और राष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर आपका राष्ट्रपति हो जाएगा, ठीक है ना। भारत में राज्यों राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति करने का अधिकार किसे किसके पास है? तो राष्ट्रपति इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत के पहले ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता कौन थे? भारत के पहले ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता कौन थे? नीरज चोपड़ा, रविंद्रनाथ टैगोर, अभिनव बिंद्रा, नाट, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर अभिनव बिंद्रा हो जाएगा। भारत के पहले ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता कौन थे? अभिनव बिंद्रा थे, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? 24 जनवरी, 25 जनवरी, 9 जनवरी और 2 जनवरी। तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है।
राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को मनाया जाता है। और भारतीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आप लोगों को कमेंट में बताना है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश सीजीआई किसे नियुक्त किया गया है? भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश सीजीआई किसे नियुक्त किया गया है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर क्या होगा? हीरालाल जे कनिया, धनंजय यशवंत चंद्रचूड़, समीर वी कामत और नाट, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश सीजीआई किसे नियुक्त किया गया है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ हो जाएगा, ठीक है ना। Dhananjay Yashwant Chandrachud is right answer. Next प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? K M N O four, C A C O three, N A O H, N A C L. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका right answer N A O H हो जाएगा। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र एन ए ओ एच है, ठीक है ना। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र एन ए ओ एच है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि कार्बोहाइड्रेट की मूल इकाई होती है शर्करा, एमिनो अम्ल, न्यूरॉन और नेफ्रॉन है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, कार्बोहाइड्रेट की मूल इकाई क्या होती है? देखो अभी हमारा आवाज़ थोड़ा धीरा धीरा जा रहा होगा ना, मैं थोड़ा धीरा धीरा बोल रहा हूँ, तो इसके पीछे का एक रीजन है। अभी पूरा रात हो रहा है, ठीक है ना, अभी 11 बज रहा है, तो सब लोग सो रहे हैं। अगर तेज तेज बोलूँगा ना तो सब लोग जाग के आएंगे और ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा हमारे लिए, तो इसलिए मैं थोड़ा धीरे धीरे बोल रहा हूँ, ठीक है ना। कार्बोहाइड्रेट की मूल इकाई होती है, इसका राइट आंसर आपका शर्करा हो जाएगा, और शर्करा इज राइट आंसर, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मधुमेह रोगी को मीठा खिलाने हेतु शर्करा दी जाती है। मधुमेह रोगी को मीठा खिलाने हेतु शर्करा दी जाती है। ग्लूकोज, फ्रक्टोज, सैकरीन और माल्टोज है। इसका राइट आंसर आपका सैकरीन हो जाएगा, ठीक है ना। Saccharin is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि रेशेदार प्रोटीन है प्रोलामीन, एल्बुमिन, कोलेजन और कैरोटीन है। रेशेदार प्रोटीन कौन सा है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर कोलेजन हो जाएगा, ठीक है ना। Collagen is right answer. रेशेदार प्रोटीन और कोलेजन राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मेंडल के अनुसार गुणों को नियंत्रित करने वाले कारक थे। मेंडल के अनुसार गुणों को नियंत्रित करने वाले कारक कौन थे? करणीय कारक, केंद्रक और जीन और गुणसूत्र।
तो इसका राइट आंसर जीन हो जाएगा, gene is right answer. Next प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि चूने के पानी का दूधिया रंग करने वाली गैस है O two, C O two, N O two और एस ओ टू। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी ओ टू हो जाएगा। चूने के पानी का दूधिया रंग करने वाली गैस कौन सा है? तो ये सी ओ टू है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि रेफ्रिजरेटर में भरी जाने वाली गैस है। रेफ्रिजरेटर में भरी जाने वाली गैस कौन सी है? C O two, C F C, C H four और एस ओ टू। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर सी एफ सी हो जाएगा। रेफ्रिजरेटर में भरी जाने वाली गैस सी एफ सी है, जिसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी बोला जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि समान प्रकार के समान प्रकार के परमाणु से मिलकर बनते हैं तत्व, यौगिक, मिश्रण और नाट, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर तत्व हो जाएगा। समान प्रकार के परमाणु से मिलकर बनते हैं, इसका राइट आंसर तत्व हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि पानी का अधिकतम घनत्व होता है जीरो डिग्री सेल्सियस, चार डिग्री सेल्सियस, सौ डिग्री सेल्सियस, दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस है। तो पानी का अधिकतम घनत्व होता है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर चार डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि ध्वनि किस प्रकार की तरंग है? अनुप्रस्थ तरंग, अनुदैर्ध्य तरंग, विद्युत चुंबकीय और सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ध्वनि किस प्रकार की तरंग है? तो अनुदैर्ध्य तरंग है। ध्वनि किस प्रकार की तरंग है? तो अनुदैर्ध्य तरंग है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहते हैं? राइबोसोम, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया और केंद्रक है। तो इसका राइट आंसर आपका राइबोसोम हो जाएगा। प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहते हैं? तो राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। आवेश के प्रवाह की दर कहलाती है आवेश, विद्युत धारा, विद्युत विभव और विद्युत विभवांतर है। तो इसका राइट आंसर विद्युत धारा हो जाएगा। आवेश के प्रवाह की दर क्या कहलाती है? विद्युत धारा कहलाती है। आवेश के प्रवाह की दर क्या कहलाती है? विद्युत धारा कहलाती है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि आवेश का सबसे बड़ा मात्रक है एम्पियर, फैराडे, कूलाम और वोल्ट है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर फैराडे हो जाएगा। आवेश का सबसे बड़ा मात्रक है फैराडे, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आवेश का सबसे बड़ा मात्रक है फैराडे, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है ध्वनि की चाल किस पर किस पर किसका प्रभाव नहीं पड़ता है? ध्वनि की चाल पर किसका प्रभाव नहीं पड़ता है? यहाँ पर लिखा गया है कि ध्वनि की चाल पर किसका प्रभाव नहीं पड़ता है। प्रश्न को समझना, ठीक है ना। ध्वनि की चाल पर किसका प्रभाव नहीं पड़ता है? ताप का, दाब का, आर्द्रता का और घनत्व का। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा दाब का, ठीक है ना। ध्वनि की चाल पर किसका प्रभाव नहीं पड़ता है? तो ध्वनि की चाल पर दाब का प्रभाव नहीं पड़ता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है कि आ, ध्वनि की तीव्रता का मात्रक है। ध्वनि की तीव्रता का मात्रक है हर्ट्ज, डेसिबल, न्यूटन और नाट, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर डेसिबल हो जाएगा। ध्वनि की तीव्रता का मात्रक है डेसिबल है, ठीक है ना। ध्वनि की तीव्रता का मात्रक डेसिबल है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, इंडोनेशिया का राष्ट्रीय खेल है। इंडोनेशिया का राष्ट्रीय खेल है बैडमिंटन, वॉलीबॉल, कबड्डी और बेसबॉल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, इंडोनेशिया का राष्ट्रीय खेल है बैडमिंटन, ठीक है ना। Badminton is right answer. Next प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि वर्तमान में मिजोरम के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? अभी मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन बने हैं मैं आप लोगों को ऊपर बताया हूँ ना। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन बने हैं ये भी मैं आप लोगों को बताया हूँ ना। अब यहाँ पर मिजोरम के बारे में बात किया जा रहा है, मिजोरम के भी नए मुख्यमंत्री बने हैं, तो कौन बने हैं? पीयू जोरामथांगा, लाल दुहोमा, प्रेमा खांडू, एन बीरेन सिंह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, लाल दुहोमा। वर्तमान में मिजोरम के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो लाल दुहोमा वर्तमान में मिजोरम के मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है ना। लाल दुहोमा वर्तमान में मिजोरम के मुख्यमंत्री बने हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरबार कहाँ है? जयपुर, नई दिल्ली, अजमेर और माउंट आबू। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का दरबार कहाँ है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर अजमेर होगा, ठीक है ना। Ajmer is right answer. ये राजस्थान में पड़ता है। मैं आप लोगों को एक बार जयपुर बता दिया था, लेकिन जब मैं आप लोगों का कमेंट काफ़ी सारे लोगों का आया था, फिर जैसे किताब में दिया था जयपुर, ठीक है ना, उसके बाद फिर मैं गूगल किया तो वहाँ पर अजमेर बता रहा था। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सीआरपीएफ की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सीआरपीएफ की स्थापना कब हुई? तो इसका राइट आंसर उन्नीस सौ उनतालीस हो जाएगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि द एलिफेंट वीपर्स को कौन सा पुरस्कार मिला? ग्रैमी पुरस्कार, ऑस्कर पुरस्कार, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार और भारत रत्न। तो इसका राइट आंसर ऑस्कर पुरस्कार हो जाएगा। द एलिफेंट वीपर्स को कौन सा पुरस्कार मिला? तो ऑस्कर पुरस्कार इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। आप सभी लोगों को ये बात पता होना चाहिए। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि वर्तमान में तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? पुष्कर सिंह धामी, नेफ्यू रियो, नवीन पटनायक और ए रेवंत रेड्डी। तो वर्तमान में तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? ए रेवंत रेड्डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि the test of my life किस खिलाड़ी की आत्मकथा है?
The the test of my life किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? ब्रायन लारा, सचिन तेंदुलकर, युवराज सिंह और विराट कोहली। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, युवराज सिंह इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। The test of my life किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो युवराज सिंह इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सार्क की स्थापना कहाँ हुई थी? तो सार्क की स्थापना कहाँ हुई थी? नेपाल, बांग्लादेश, भारत और पाकिस्तान है। तो इसका राइट आंसर बांग्लादेश हो जाएगा। सार्क की स्थापना कहाँ हुई थी? इसका राइट आंसर आपका बांग्लादेश हो जाएगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत के नए रक्षा सचिव कौन बने हैं? और माने गिरिधर, अजय कुमार, शैलेश कुमार और अमृत मीणा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत के नए रक्षा सचिव कौन बने हैं? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए क्योंकि ये करंट का प्रश्न है और ऐसा ही प्रश्न पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर अरमाने गिरिधर हो जाएगा। भारत के नए रक्षा सचिव कौन बने हैं? तो अरमाने गिरिधर भारत के नए रक्षा सचिव बने हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, राज्यसभा के नए सचिव कौन बने हैं? प्रमोद चंद्र मोदी, पीपी के राचार्युलू, वेंकैया नायडू और देश दीपक वर्मा। अभी देखो मेरा बैटरी भी लो बता रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका प्रमोद चंद्र मोदी हो जाएगा। राज्यसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? तो प्रमोद चंद्र मोदी, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि नेशनल कैडेट कोर्स, जैसे कोर्स इसका मतलब इंग्लिश एनसीसी होता है और इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल कैडेट कोर्स, ठीक है ना। नेशनल कैडेट कोर्स के नए महानिदेशक कौन बने हैं? कुलदीप सिंह, वरेंद्र पठानिया, अमनदीप सिंह और गुरबीर पाल सिंह। तो नेशनल कैडेट कोर्स के नए महानिदेशक कौन बने हैं? गुरबीर पाल सिंह, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी को क्या कहते हैं? रोम, रेम और रैम, आरसीएम है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर रोम हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? वी अनंत नागेश्वरन, वेणुगोपाल शिवन, अजय त्यागी और इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? इसका राइट आंसर वी अनंत नागेश्वरन हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ, लुम्बिनी, बोधगया, कपिल वस्तु। तो इसका राइट आंसर सारनाथ हो जाएगा। Sarnath is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? गोदावरी, कृष्णा, मूसी और शिप्रा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, ये मैं आप लोगों को कई बार बता चुका हूँ, ठीक है ना। तो गलत बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मनुष्य के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? पाँच, चार, तीन और दो। तो ये भी कोई बताने वाली बात है। मनुष्य के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? चार कोष्ठ होते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, कॉकरोच के शरीर में चलने के लिए कितनी टांगे होती है? दो जोड़ी, तीन जोड़ी, चार जोड़ी और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कॉकरोच के शरीर में चलने वाली कितनी टांगे होती है? तो इसका राइट आंसर तीन जोड़ी हो जाएगा, ठीक है ना। कॉकरोच के शरीर में चलने चलने के लिए कितनी टांगे होती है? तीन जोड़ी होती है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि गाय का वैज्ञानिक नाम है Rana tigrina, Homo sapiens, Bos indicus, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर बास इंडिकस हो जाएगा। Bos indicus is right answer. आप लोगों को भरोसा नहीं होगा, मैं अपने आवाज़ को बड़ा कंट्रोल करके वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है ना। काफ़ी ज़्यादा रात हो गया है ना, तो इसलिए आप लोग तो जानते ही हो फौज वाले बंदे ऐसे होते हैं जिनका आवाज़ थोड़ा मतलब बहुत कंट्रोल करने के बाद जैसे थोड़ा नॉर्मल होता है, नहीं तो भाई चाहे फौजी बने चाहे ना बने आवाज़ तो खतरनाक वाला है, ठीक है ना। और फौजी वाला लुक भी है, और फौजी वाला लुक रहना भी चाहिए, सब कुछ फौजी वाला है, बस फौज का वर्दी चढ़ने का देरी है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे तेज किस रंग के प्रकाश में होती है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे तेज किस रंग के प्रकाश में होती है? बैंगनी रंग, नीला रंग, लाल रंग और पीला रंग। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर लाल रंग हो जाएगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि पौधे के पौधे का जनक अंग है फल, फूल, जड़ और तना। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर फूल हो जाएगा। पौधे का जनक अंग है, इसका राइट आंसर फूल हो जाएगा। पौधे का जनक अंग फूल होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, प्रोटीन का पाचन होता है छोटी आंत, बड़ी आंत, आमाशय और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आमाशय हो जाएगा। प्रोटीन का पाचन होता है आमाशय में, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि जीव विज्ञान एवं जंतु विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? अरस्तु को, हेरोडोटस को, हिकैटियस को और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर अरस्तु को हो जाएगा। जीव विज्ञान एवं जंतु विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? तो अरस्तु को जीव विज्ञान एवं जंतु विज्ञान का पिता कहा जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि आवेश की प्रवाह की दर कहलाती है। आवेश, विद्युत धारा, विद्युत विभव और विद्युत विभवांतर है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका विद्युत धारा हो जाएगा, ठीक है ना। विद्युत धारा इज राइट आंसर. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि एसी को डीसी में कौन बदलता है? इन्वर्टर, रेक्टिफायर, अमीटर और वोल्ट मीटर। तो इसका राइट आंसर रेक्टिफायर हो जाएगा, ठीक है ना।
नेक्स्ट प्रश्न है रेक्टिफायर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है आयरन द्वारा, नाभिकीय संलयन द्वारा, नाभिकीय विखंडन द्वारा और ऑक्सीजन द्वारा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है, इसका राइट आंसर आपका नाभिकीय संलयन द्वारा हो जाएगा, ठीक है ना। सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है किसके द्वारा? नाभिकीय संलयन द्वारा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि तैरना और दौड़ना गति के किस नियम पर आधारित है? पहले, दूसरे, तीसरे और संवेग संरक्षण है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर तीसरे हो जाएगा। तैरना और दौड़ना गति के किस नियम पर आधारित है? तो तीसरे नियम पर। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य के शरीर में सबसे अधिक कौन सा तत्व पाया जाता है? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और इनमें से कोई नहीं। तो कई बार मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, मनुष्य के शरीर में सबसे अधिक कौन सा तत्व पाया जाता है? तो ऑक्सीजन पाया जाता है, ठीक है ना। Oxygen is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि ठोस कपूर से वाष्प बनने की क्रिया को कहते हैं। ठोस कपूर से वाष्प बनने की क्रिया को क्या कहते हैं? वाष्पीकरण, हिमीकरण, पिघलना पिघलना और ऊर्ध्वपातन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, इसका राइट आंसर ऊर्ध्वपातन हो जाएगा, ठीक है ना। ऊर्ध्वपातन is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है? बढ़ता है, घटता है, कोई परिवर्तन नहीं होता है और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, बढ़ता है हो जाएगा। जंग लगने पर लोहे का भार बढ़ता है। आ, आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि नीला थोथा है copper sulphate, calcium sulphate, iron sulphate और सोडियम सल्फेट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीला थोथा है, इसका राइट आंसर आपका कॉपर सल्फेट हो जाएगा, ठीक है ना। Copper sulphate is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है? बुध, मंगल, पृथ्वी और नाट, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आपका बुध हो जाएगा। सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह बुध है, ठीक है ना। यहाँ टाइपिंग करने में थोड़ा बहुत मिस्टेक हो गया है, गृह लिखा गया है, तो इसको आप लोग कट कर देना और यहाँ पर आप लोग ग्रह लिख लेना, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति इसका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने ग्राम पंचायतों के लिए अम्मा बैंक लॉन्च किया है? सिक्किम, उड़ीसा, नई दिल्ली और कोलकाता। तो इसका राइट आंसर उड़ीसा हो जाएगा, ठीक है ना। करंट अफेयर्स का प्रश्न है, उड़ीसा के जो राज्य सरकार है वो अम्मा बैंक लॉन्च किए हैं, ठीक है ना। हमारे गांव वाले लड़के तो अम्मा अम्मा खूब चिल्लाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, करो या मरो, do or die का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और भगत सिंह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका महात्मा गांधी हो जाएगा। करो या मरो का नारा महात्मा गांधी जी ने दिए थे। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि गोदान एवं गबन पर के प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है? अबुल फजल, मुंशी प्रेमचंद, एम के गांधी, जवाहरलाल नेहरू। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। गोदान एवं गबन के प्रसिद्ध प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है? तो मुंशी प्रेमचंद है, ठीक है ना। Munshi Premchand is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न है, 2019 के अर्थशास्त्र का नोबेल किसे मिला था? कैलाश सत्यार्थी, अभिजीत बनर्जी, मदर टेरेसा और वी एस नायपाल है। तो इसका राइट आंसर आपका अभिजीत बनर्जी हो जाएगा। 2019 के अर्थशास्त्र का नोबेल किसे मिला था? तो अभिजीत बनर्जी को। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, वर्तमान में भारत के खेल मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव, किरण रिजिजू, अनुराग ठाकुर और जय शाह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वर्तमान में भारत के खेल मंत्री कौन है? अनुराग ठाकुर जी वर्तमान में भारत के खेल मंत्री हैं। अनुराग ठाकुर वर्तमान में भारत के खेल मंत्री हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, लोकसभा में वर्तमान में सदस्यों की संख्या है। तो ये प्रश्न लोकसभा में वर्तमान में सदस्यों की संख्या है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 545, 550, 245 और 543 इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। और लोकसभा में वर्तमान में सदस्यों की संख्या 543 है और राज्यसभा में 245 है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, देश के सबसे अधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? बिहार, अरुणाचल प्रदेश, केरल और गोवा। तो इसका राइट आंसर केरल हो जाएगा। देश के सबसे अधिक साक्षरता वाला राज्य केरल है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, नेहरू कप किस खेल से संबंधित है? हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल और वॉलीबॉल है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका फुटबॉल हो जाएगा। नेहरू कप किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल से संबंधित है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट, टेनिस, बैडमिंटन और हॉकी। तो इसका राइट आंसर बैडमिंटन हो जाएगा। साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित है? तो साइना नेहवाल बैडमिंटन से संबंधित है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि वर्ष का सबसे छोटा दिन होता है 21 जून, 21 मार्च, 23 सितंबर, 22 दिसंबर। तो वर्ष का सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर होता है। वर्ष का सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर होता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, भजन लाल शर्मा को निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री के पद पर चुना गया है? भजन लाल शर्मा को निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री पद पर चुना गया है? हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, बिहार और पंजाब है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका राजस्थान हो जाएगा, ठीक है ना।
अभी मैं आप लोगों को मिजोरम के मुख्यमंत्री के बारे में बता चुका हूँ, उसके बाद से छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के बारे में बता चुका हूँ, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के बारे में बता चुका हूँ, राजस्थान के मुख्यमंत्री के बारे में बता चुका हूँ, ठीक है ना। राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? भजन लाल शर्मा जी बने हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्य को मनोनीत करता है? तो राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्य को मनोनीत करता है? बारह, दो, जीरो और पाँच है। तो इसका राइट आंसर आपका दो हो जाएगा, ठीक है ना। अभी गूगल पर शायद बारह दिखा रहा है, लेकिन किताब में दिया है दो। राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? तो इसका राइट आंसर दो हो जाएगा। अभी इस प्रश्न को दोबारा मैं एक बार जैसे अगले जब जीके जीएस का क्लास होगा ना तो दोबारा लेकर आऊंगा, ठीक है ना, क्योंकि दो जगह मतलब दो तरह से दिया है, तो मैं अपने एक बार अपने सर लोगों से भी पूछूंगा इस प्रश्न को, उसके बाद से आप लोगों को बता दूंगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि चंद्रगुप्त मौर्य का पोता कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य का पोता कौन था? बिंबिसार, बृहद्रथ, महेंद्र और अशोक। तो इसका राइट आंसर आपका अशोक हो जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य का पोता कौन था? अशोक था। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, भोजन की ऊर्जा को किस यंत्र से मापते हैं? लैक्टोमीटर, अल्टीमीटर, बाम कैलोरीमीटर, थर्मामीटर। तो इसका राइट आंसर बाम कैलोरीमीटर हो जाएगा। भोजन की ऊर्जा को बाम कैलोरीमीटर से मापते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, प्रतिरोध का मात्रक क्या है? कूलाम, एम्पियर, ओम और वाट है। तो प्रतिरोध का मात्रक आपका ओम है, ठीक है ना, प्रतिरोध का मात्रक ओम है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, मानव शरीर में सबसे छोटी जनन कोशिका है? आरबीसी, शुक्राणु, न्यूरॉन और अंडाणु। तो इसका राइट आंसर आपका शुक्राणु हो जाएगा, ठीक है ना, शुक्राणु इज राइट आंसर। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती है केंद्रिका द्वारा, माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा, जीव द्रव्य द्वारा और केंद्रक द्वारा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती है। अभी पता है, जैसे मतलब मैं अभी जहाँ से आप लोग का ये क्लास करा रहा हूँ, तो आ, मतलब मैं रनिंग करके आया था पूरा बढ़िया से, जैसे पैर में थोड़ा सा फट गया था ना वो, जैसे मतलब पैर में थोड़ा ब्लड आ रहा था, तो उसको पूरा तेल से मालिश वालिश करके जैसे बैठ कर क्लास कर रहा हूँ। तो मैं एक जैसे नहीं होता है, एक जैसे डल्लू होता है, लोटे टाइप का होता है, तो इसमें दूध में रखा गया था, उस उसको मैं पी कर रखा था नीचे, तो एक बिल्ली आई है और थोड़ा थोड़ा दूध बचा था, तो वो बिल्ली इसमें मतलब अपना अपना मुंह डाल दी है और उस बिल्ली का मुंह इसमें फंस गया है। वो दूध पीने के चक्कर में डाल दिए, उस बिल्ली का मुंह फंस गया है और वो बिल्ली इधर उधर भाग रही है, तो मुझे डिस्टर्ब कर रही है, क्लास नहीं कराने दे रही है। अब क्लास खत्म करके बिल्ली को खूब पीटूंगा, क्योंकि वो दूध पीने के चक्कर में आई है। अभी हम दूध पी लिए थे, नहीं तो सारा दूध खत्म कर देती।
तो अभी क्लास खत्म करके उसको पीट रहा हूँ। <laughs> कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती है केंद्रिका द्वारा, माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा, जीव द्रव्य द्वारा और केंद्रक द्वारा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर केंद्रक द्वारा हो जाएगा, ठीक है ना। केंद्रक द्वारा इज राइट आंसर। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, विटामिन सी का रासायनिक नाम है रेटिनॉल, थायमीन, एस्कॉर्बिक अम्ल और कैल्सीफेरॉल है। तो इसका राइट आंसर एस्कॉर्बिक हो जाएगा, ठीक है ना। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि बैटरी में कौन सी ऊर्जा का भंडारण किया जाता है? रासायनिक, विद्युत, गतिज और नाट, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर रासायनिक हो जाएगा, रासायनिक इज राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किस रोग को भारत से मुक्त घोषित कर दिया गया है? एड्स, टीबी, पोलियो और टिटनस है। तो ये पोलियो है, ठीक है ना, पोलियो को भारत से मुक्त कर दिया गया है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? काल्पनिक, वास्तविक, आभासी और सीधा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर काल्पनिक हो जाएगा। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब काल्पनिक होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? प्लीहा या तिल्ली को, अग्नाशय ग्रंथि को, थाइमस ग्रंथि को और लार ग्रंथि को। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका प्लीहा या तिल्ली हो जाएगा, ठीक है ना। प्लीहा या तिल्ली इज राइट आंसर। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, मानव का स्वर यंत्र है ग्रसनी, कंठ, लेरिंग्स, ग्रासनली, श्वास नली। तो इसका राइट आंसर कंठ हो जाएगा। मानव का स्वर यंत्र कंठ होता है, ठीक है ना, जिसे लेरिंग्स भी बोला जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, हीरा और ग्रेफाइट क्या होते हैं? आइसोमर्स, एल, एलोट्रॉप्स और धातु और तरल है। तो इसका राइट आंसर आपका एलोट्रॉ ये इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हीरा और ग्रेफाइट क्या होते हैं? तो एलोट्रॉप्स होते हैं, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र है N A O H K O H N A H C O three N two O. तो इसका राइट आंसर आपका N A H C O three हो जाएगा। बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र N A H C O three हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि कौन सी धातु विद्युत चुंबक बनाने में उपयुक्त है? कच्चा लोहा, स्टील, तांबा और कोबाल्ट। तो इसका राइट आंसर कच्चा लोहा हो जाएगा। कौन सी धातु विद्युत चुंबक बनाने में उपयुक्त है? तो कच्चा लोहा इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, सजीव जगत की सबसे लंबी कोशिका है? शुतुरमुर्ग का अंडा, माइकोप्लाज्मा, तंत्रिका कोशिका और इनमें से कोई नहीं। यहाँ सबसे बड़ा कोशिका रहेगा तो शुतुरमुर्ग का अंडा हो जाएगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है और लास्ट प्रश्न है, आ, इसके बाद से तो मैं चैन से सोऊंगा, ठीक है ना। और मेरा पैर में बड़ा ज़्यादा दिक्कत हो गया है, तो देखता हूँ सुबह में रनिंग करने जा पाऊंगा कि नहीं। वैसे नहीं जा पाऊंगा, बहुत ज़्यादा दिक्कत है।
आवेश किस प्रकार की राशि है? सदिश, अदिश, दोनों और दोनों नहीं। तो इसका राइट आंसर आपका सदिश हो जाएगा। आवेश एक सदिश राशि है। अभी आप लोग के 120 प्रश्न समाप्त हो चुके हैं। 120 प्रश्नों में से आपका कितना प्रश्न सही हुआ है ईमानदारी पूर्वक से कमेंट करके बताना। और वीडियो पूरा देखने से पहले जितने लोग शुरुआत में 120 में से 120 बताएंगे तो पक्का है मैं पहचान जाऊंगा, क्योंकि वीडियो जितना लंबा है मुझे पता है उतना मिनट के बाद ही उन लोगों का कमेंट आना चाहिए। अगर उस तरह से पहले कमेंट किए होंगे तो वो तो मैं देख ही लूँगा वीडियो अपलोड होने के बाद कितना टाइम बाद कमेंट आया है। तो भाई आप शेर हो तो हम सवा शेर हैं, क्योंकि हमारा भी पेपर निकल चुका है, ठीक है ना। और हम भी बड़ा स्ट्रगल करते हैं तो समझ सकते हो। तो अपना तारीफ ज़्यादा ठीक भी नहीं है। चलो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।